नमस्कार, मैं अमित रमेश मखरे। आज एक अच्छी स्टोरी आपको शेयर करने वाला हूँ जो सुनकर आप बहुत चकित हो जाएँगे। भाई स्टोरी का नाम तो आपने थंबनेल और इसमें पढ़ ही लिया होगा। भाई आपके लाइफ में सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे आपका आ, पास होने वाली कौन सी ऐसी व्यक्ति है, ये हमारे आज की स्टोरी का हेडिंग है। तो एक बार ऐसा होता है कि एक आश्रम में एक एक महिला या एक लेडी चली जाती है जिनकी शादी हो चुकी है, जिनका एक बच्चा भी है, और वो गुरु को मिलने के लिए चली जाती है, राइट। तो जब गुरु को मिलती है तो वो एक सेशन में प्रश्न पूछ लेती है गुरु से कि गुरु एक आपसे सवाल पूछना था कि भाई गुरुजी आ, मेरे दिल के सबसे ज्यादा करीब कौन है और कौन मेरे पास में है, कौन मैं सबसे मेरे मेरे लिए इंपॉर्टेंट है, आ, कौन मेरे लिए आ, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, कौन मेरे दिल के करीब नहीं है, कौन मेरे अच्छा, कौन मेरा अच्छा सोचता है, कौन मेरे लिए बुरा सोचता है, ये मुझे पता ही नहीं चल पाता। तो ये कैसे आइडेंटिफाई करे कि कौन मेरे दिल के करीब है, जिसके, जिसका मेरे लाइफ में बहुत इंपॉर्टेंस है। तो गुरु बोलते चलो बहुत अच्छा प्रश्न है। तो जो बाकी भी जो सब लोग बैठे हुए उनके लिए भी ये अच्छा एक सवाल होगा। तो गुरु कहते हैं कि चलो एक, एक पेपर और पेन लाया जाए, और वो पेपर और पेन उस लेडी के हाथ में वो समा देते हैं। और गुरु कहते हैं कि एक काम कर देना बहन या बेटी, एक छोटा सा काम कर देना कि जो आपके दिल के करीब है ऐसा आपको लगता है, ऐसे 20 लोगों के नाम, ऐसे 20 लोगों के नाम आप उस कागज पे लिख लेना सबसे पहले, राइट। तो बोलती ठीक है, ये तो बढ़िया है। तो सबसे पहले वो अपने माता पिता का नाम लिख देती है, भाई बहन का नाम लिख देती है, उसके बाद पति का नाम लिख देती है, उसके बाद फिर बेटे का नाम लिख देती है, उसके बाद फिर सास ससुर का नाम लिख देती है, उसके बाद फिर आ, कुछ रिश्तेदारों के नाम लिख देती है, फ्रेंड्स के नाम लिख देती है, फैमिलीज के नाम लिख देती है, फैमिलीज में जो है उन लोगों के नाम, या पास वाली जो पड़ोसन है उसका भी नाम लिख देती है, क्योंकि उनके वो भी जब ऐसा ही गप्पे मारते हैं, उनसे डिस्कशन करते हैं तो वो भी पास है मेरे, ऐसा मुझे लगता है। तो ऐसे 20 लोगों के नाम वो लिख देती, राइट। और गुरुजी के हाथ वो पेपर थमा देती है। अब गुरुजी कहते हैं देखो आपने तो सवाल का जवाब दे दिया कि ये तो आपके दिल के करीब है, इसलिए आपने इन 20 लोगों के नाम लिख दिए। तो वो लेडी थोड़ा सा सोचने लगती है, वो कहती है हाँ ये तो ठीक है कि जो मेरे करीब है ये उनके ही नाम है, पर क्या ये सच में मेरे दिल के करीब है, थोड़ा मैं कंफ्यूज हूँ गुरुजी। तो गुरु कहते चलो ठीक है, एक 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 प्रैक्टिस करते हैं, गेम छोटा सा खेल लेते हैं। तो गेम ऐसा है कि अब इन इन पूरी लिस्ट, इस पूरी लिस्ट में से, इनमें से, इन 20 नामों में से जो आपके दिल के करीब नहीं है, ठीक है, ऐसा आपको लगता है, और आपको यदि ये लिस्ट कम करना है तो ऐसे दो नाम कम कर दीजिएगा जो आपके बहुत करीब नहीं है, ठीक है। तो वो थोड़ा सोचती है और जो फैमिलीज के लोग हैं उनके दो नाम वो कट कर देते हैं और गुरु को वो पेपर दिखा दिया। गुरु जी बोलते हैं ये भी ठीक है। अब और दो नाम कम करने हैं तो किन लोगों ने दो के नाम आप कम कर दोगे, उनके नाम इसमें से, इस लिस्ट में से हटवा दीजिए।
तो फिर वो जो पड़ोसन या जो लोग हैं, जो फ्रेंड्स है उसकी पड़ोसन है, उनके तो वो दो तीन नाम कम कर देती है। फिर बोलते ठीक है, ये भी ठीक है। अब गुरु बोलते हैं कि और दो चार नाम इसमें से चार नाम कम करना है तो और कम कर दीजिए। तो बोलते अरे बाप रे। तो भी फिर जो रिश्तेदार होते हैं, रिश्तेदार जो दूर के होते हैं, यूजुअली फोन पे बातें होती है, जब कभी बीच बीच में मिलना जुलना होता है, उनके नाम वो कट कर देती है। अब गुरु बोलते हैं कि और इसमें से चार नाम कम कर देना। अरे बाप रे, अब तो उसके सामने सवाल खड़े होने शुरू हो जाते हैं कि यार अब अब तो ये टॉप प्रायोरिटी लिस्ट है, तो अब इसमें से भी कुछ कम करना है गुरु। तो बोलते हाँ इसमें से भी कुछ कम करना है। तो बोलते ठीक है। फिर वो जो पास वाले रिश्तेदार है उनके कुछ नाम कम कट कट कर देती है। अब गुरु बोलते हैं कि और दो चार नाम कम करना है तो और किसके कम कर दोगे? अरे बाप रे, तो और तो बचे कुचे है फ्रेंड्स जो बहुत अच्छे करीब होते हैं, जिससे हम शेयर कर सकते हैं, जिससे हम डिस्कस कर सकते हैं, उनके नाम है, और बाकी तो बहुत घर वाले लोग हैं, तो भाई अब इनका इनमें से क्या करे, तो चलो ठीक है, फ्रेंड्स के नाम वो कट कर देती है। अब लिस्ट में बचते हैं सास ससुर, माँ बाप, पति और भाई बहन और अपना खुद का बेटा। अब गुरु बोलते हैं इसमें से और कुछ दो नाम कम करने हैं। अरे बाप रे, तो फिर वो बहुत सोचती है और सास ससुर का नाम वहां से कम कर देती है। ठीक है, गुरु बोलते हैं और इनमें से अब दो नाम और कम कर रहे हैं। अरे बाप रे, तो फिर वो वापिस थोड़ा सा सोचने लगती है और फिर भाई और बहन का नाम कम कर देती है। ठीक है, अब लिस्ट में सिर्फ चार नाम बचे हैं। ठीक है, गुरु बोलते हैं अब अब इस लिस्ट में से और दो नाम कम करने हैं। तो, तो ये क्या कर रहे हैं गुरु? गुरु जी आप तो अब मेरे पूरे फैमिली के स्ट्रक्चर पे आ गए यार, ये तो आप मुझसे क्या कर रहे हैं, आप नहीं इस ठीक तरह ये वर्कआउट हो रहा है। नहीं, यदि करना ही है, अब हमें सवाल का जवाब ढूंढना है, तो किन दो लोगों को आप इसमें से कम करोगे? तो वो सोच में पड़ जाती है, यार माँ बाप, पति और बेटा, यार ये तो सब इंपॉर्टेंट ही नहीं यार, या तो इनमें से क्या कम करना है, नहीं कम तो करना होगा भाई। तो फिर वो अपने माँ और बाप का नाम हटा देती है, क्योंकि बचपन में जब से शादी के पहले भी बहुत बार माँ बाप ने ही कहा कि यार जब शादी हो जाती है तो तुम्हारा घर या तुम्हारा सब जो कुछ है वो पति और उसका घर होता है, तो फिर ठीक है दो मिनट के लिए सोच लेते हैं, वैसा तो मन से उतरेंगे नहीं, पर दो मिनट के लिए सोच लेते कि वो वो दूर है, ये ज्यादा नजदीक है मेरे। ठीक है, तो आप आपके नजदीक कौन है ये भी आप मुझे कमेंट करके यहां बता सकते हैं, राइट। अब लिस्ट में बच जाते दो नाम, एक पति और एक बच्चा।
अब गुरु कहते हैं इसमें से और एक नाम कम करना है तो किसका किसका करोगे? तो ये ना हो पाएगा गुरु, ये तो आप गलत कर रहे हैं। अब बेटा और पति ये तो दोनों भी मेरे दिल के बहुत करीब है, बहुत पास है, अब इनमें से किसी का नाम मैं कम नहीं कर सकती। नहीं, कम तो करना होगा। अभी आज ये यक्ष प्रश्न है, सुन लीजिए, यह एक ऐसा प्रश्न है जिसका हमें सवाल ढूंढना है, तो ये तो करना होगा। तो वो रोने लगती है, वो नीचे बैठ जाती है, सोचने लगती है कि ये क्या है यार, ये क्या सवाल मैंने पूछ लिया जो जिसका सवाल का जवाब पाने के लिए मुझे बहुत दर्द हो रहा है, मुझे बहुत तकलीफ हो रही है। और किसी भी माँ के लिए, किसी भी बेटी के लिए, किसी भी वाइफ के लिए ये बहुत तकलीफ भरा जवाब होगा कि भाई जो पास वाले लोग हैं उन्हें हम एक एक करके छोड़े जा रहे हैं। एट लिस्ट की बात है, पर फिर भी छोड़ना पड़ रहा है। तो बहुत सोचकर और बहुत दृढ़ अंतःकरण अंतःकरण से वो फिर बेटे का नाम वहां से हटा देती है। और क्योंकि अब क्या है कि पति जो है उससे ही मेरा लगाव है और शायद बेटे की भी शादी हो जाएगी तो वो तो बहुत लोगों का मैंने देखा है तो वो तो उसके रास्ते निकल जाता है, तो शायद साथ अंत तक मेरे पति का ही होगा, तो इसलिए शायद मैं पति का नाम डाल देती हूँ। अब गुरु कहते हैं कि भाई जो फाइनल नाम बचा है वही आपके दिल के पास होगा, वही आपके करीब होगा। वो स्त्री, वो लेडी आंसर तो दे रही है कि हाँ ये तो ठीक है, पर उसे सुकून नहीं मिल पा रहा, उसे शांति नहीं मिल पा रही, उसे अच्छा नहीं फील हो रहा, क्योंकि पीछे उसने एक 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 नाम उन्हें कट कर दिया और वो बहुत दिल के करीब भी वो भी लोग थे। अब जो बचा है वही डेफिनेटली यही मेरे दिल के करीब है, यही मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट पर्सन है। तो गुरु बोलते हैं देखो बहुत बार ऐसा भी होता है, ऐसा हुआ है कि भाई ऐसा होता है कि पति भी कभी कभी आगे जाके क्लैशेस आ जाते हैं तो वो भी छोड़ देता है, या फिर ऐसा भी हो जाता है कि भगवान ना करे पर ऐसा हो जाता है कि उसका एक्सीडेंट हो जाए या वो पहले तुम्हारे गुजर जाए, तो वो कैसे अंत तक आपके करीब होगा, हर वही इंपॉर्टेंट आपके लिए कैसा होगा। तो फिर गुरु आपको कहना क्या है, वो लेडी कह देती ये तो फिर ऐसा हो गया कि जो बीस नाम मैंने लिख देते वो तो बीस के बीस आप हटवा रहे हो, तो who is important person in my life, who is दिल के करीब इन my life, मेरे सबसे करीब कौन है फिर इसमें? आपको क्या लगता है? यदि पति भी, बच्चा भी, माँ बाप, भाई बहन, दोस्त, पड़ोस के लोग, रिश्तेदार, फ्रेंड्स, ये धीरे धीरे करके यदि वाइप अप हो जाते हैं या लिस्ट से एटलीस्ट यदि ये स्टोरी की हम बात तो लिस्ट में से यदि हम इसको वाइप कर पा रहे हैं तो सबसे ज्यादा करीब कौन है? कमेंट करके आप मुझे बता सकते हैं।
भाई स्टोरी से एक सबसे इंपॉर्टेंट बात निकल के आती है, जो लेसन या मॉरल ऑफ द स्टोरी है। स्टोरी सही है, गलत है, सच है, झूठ है, ये इंपॉर्टेंट नहीं है। जो मैसेज मैं इस स्टोरी के माध्यम से आपको दे रहा हूँ या देने की कोशिश कर रहा हूँ वो बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये स्टोरी जब पहली बार मेरे सामने आई तो मैंने इस स्टोरी को मेरे नजरिए से देखा और ये जो मॉरल है ये मैंने अपने नजरिए से वर्कआउट किया और जो आपको अभी बता रहा हूं। गुरु ने उसको बोला तो अंत तक तुम्हारे साथ रहेगा, जब तुम अकेली होती हो तुम्हारे साथ रहेगा, जब तुम नाराज होती हो तब तुम्हारे साथ रहेगा, जब तुम डिप्रेस होती हो तब तुम्हारे साथ रहेगा, जब तुम्हें लड़ना है, जब तुम्हें मुश्किलों में डटे रहना है, तब एक ही व्यक्ति तुम्हारे साथ होती है और वो है तुम खुद। क्योंकि अंत में शायद ऐसा हो कि मेडिकल प्रॉब्लम की वजह से आप बोल ना पाओ, तो आप आपके साथ ही रह सकते हो, आप आपके साथ बोल सकते हो, आप आपकी बात सुन सकते हो, आप आपका हर जवाब आप खुद को बता सकते हो, आप सवाल आपसे पूछ सकते हो। अंत तक, मृत्यु के समय तक एक ही व्यक्ति हमारे साथ रहती है, वो है खुद। यदि हम हमारे लाइफ में सबसे पहले हमारे खुद के अच्छे फ्रेंड बने, अच्छे दोस्त बने, अच्छे व्यक्ति बने और हमारे जो हर प्रॉब्लम है उस, उस हर प्रॉब्लम में हमारे खुद के साथ डटे रहे, तो लाइफ में कितनी भी प्रॉब्लम आ जाए, कितने भी इश्यूज आ जाए, कितनी भी दिक्कतें आ जाए, हम आगे बढ़ सकते हैं। और ऐसा है कि आप आपके साथ ही नहीं है, आप खुद पे ही विश्वास नहीं कर रहे, आप खुद पे ही कॉन्फिडेंस नहीं है, कॉन्फिडेंस आपका खुद पे ही नहीं है कि यार मैं नहीं कर पाऊंगा, मेरे से नहीं होगा, क्या मेरा लाइफ ऐसा ही रहेगा। तो कितने भी पास वाले लोग हैं, शायद वो पति हो, बच्चा हो, माँ हो, बाप हो, भाई हो, बहन हो, वो कितना भी आपको एनर्जी दे, कितने भी आपके करीब हो, आप खुश नहीं रह पाएंगे, राइट। तो सबसे पहला व्यक्ति और सबसे इंपॉर्टेंट व्यक्ति पहले आप हो, बाद में ये रिलेशन, ये सब ही इंपॉर्टेंट है। ऐसा नहीं है कि ये इंपॉर्टेंट नहीं है, मेरे लिए भी और आपके लिए भी ये सारे इंपॉर्टेंट है। पहले हम खुद इंपॉर्टेंट है। तो इसके आगे ये बात जरूर ध्यान रखना, खुद पे ट्रस्ट करना, खुद पे विश्वास करना और खुद के साथ डटे रहना कि जो मैंने डिसीजन लिया है वो सही था, जो होगा, गलती हो गई हो गई, अब इसमें से बाहर निकलना है, इसमें से आगे जाना है और खुद का बिजनेस शुरू करना है, तब जाकर आपका बिजनेस डेफिनेटली खड़ा हो सकता है। ये स्टोरी कैसे लगी मुझे कमेंट करके डेफिनेटली बताना, और अच्छी लगी तो मेरे किसी भी आपके एक फ्रेंड को ये स्टोरी डेफिनेटली शेयर करना। धन्यवाद।